Hello and welcome to After School Academy. मेरा नाम है Amit Kumar Saxena and I am your legal faculty for CLAT and other law entrance exams. ये हमारी लीगल मैक्सिम का पार्ट थर्ड, इससे पहले पार्ट 2 ऑलरेडी हो चुके हैं। पार्ट फर्स्ट में 1st to 5th legal maxim थी एंड पार्ट सेकंड में 6th to 10th legal maxim थी। अब हमारी नेक्स्ट लीगल मैक्सिम है 11th legal maxim, जो कि है असेंशियो मेंटियम, या आप उसको कंसेंसस एट इडम भी कह सकते हैं, जिसका मतलब होता है meeting of minds. Assentio mentium mainly दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला वर्ड है असेंशियो, जो कि एक लैटिन वर्ड से लिया गया है, जो कि है असेंटायर, और दूसरा वर्ड है मेंटियम, जो कि लैटिन वर्ड से लिया गया है, जो कि है मेंस। असेंटायर या असेंशियो का मतलब होता है एग्री करना, और मेंस या मेंटियम का मतलब होता है माइंड। तो अगर लिटरल मीनिंग इसका देखें तो उसका मतलब होता है एग्री ऑफ माइंड्स या एग्रीमेंट ऑफ माइंड्स। और लीगल टर्म में इसको देखें तो इसका मतलब होता है MeetingOfMinds. अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है या कोई एग्रीमेंट हो रहा है तो उसमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है, यानी या फिर MeetingOfMinds दो पार्टीज के बीच में होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट हो पाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ले लें कि दो पार्टी हैं, मान लीजिए दो पार्टीज हैं, मान लीजिए एक है RS और दूसरा है SS। RS मतलब ऋषि सर और दूसरे हैं शगुन सर। तो मान लीजिए ऋषि सर के पास तीन कार हैं, एक हो गई टाटा की, एक हो गई मारुति की और एक हो गई होंडा की। तो ऋषि सर को अपनी एक कार बेचनी है और शगुन सर को एक कार खरीदनी है। तो दोनों के बीच में आपस में बात हुई कि भैया मैं कार बेचूंगा और तुम कार खरीदना। तो दोनों मान गए एक दूसरे की बात। ऋषि सर ने सोचा कि वो अपनी मारुति की कार को बेचेंगे मगर शगुन सर ने सोचा कि वो होंडा की कार को खरीदेंगे। मतलब अगर आप देखें तो दोनों का MeetingOfMinds नहीं हो रहा। ऋषि सर चाह रहे हैं अपनी मारुति की कार को बेचना और शगुन सर चाह रहे हैं अपनी होंडा की कार खरीदना। तो ऐसे केस में कंसेंसस एट इडम या फिर असेंशियो मेंटियम नहीं हो पाएगा, क्योंकि मीटिंग ऑफ माइंड दोनों का हो ही नहीं रहा है। वो कुछ और सोच रहे हैं और वो कुछ और, हालांकि खरीदी दोनों को कार ही है, मगर पहला व्यक्ति यानी ऋषि सर सोच रहे हैं कि वो मारुति की कार बेचेंगे और दूसरा व्यक्ति जो कि शगुन सर है वो सोच रहे हैं कि होंडा की कार खरीदेंगे। तो ऐसे केसेस में कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूटेबल नहीं होगा। एक हमारा सेक्शन 13 होता है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, जो कि कंसेंट के बारे में बताता है। सेक्शन 13 क्या बताता है कि two or more persons are said to consent when they agree upon same thing in same sense। जो हमारा कंसेंसस एड इडम है या असेंशियो मेंटियम है वो यहीं से लिया गया, सेक्शन 13 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सेक्शन 13 से लिया गया। तो अगर इसका सेक्शन 13 का पोस्टमार्टम करें, इसको ब्रेक डाउन करें, तो इसमें चार इंग्रेडिएंट्स निकल के आते हैं। पहला होता है टू और मोर पार्टीज या टू और मोर पर्सन्स, सेकंड होता है एग्री, और थर्ड सेम थिंग, और फोर्थ होता है सेम सेंस। ये हमारा हो गया फर्स्ट इंग्रेडिएंट, ये हमारा हो गया सेकंड इंग्रेडिएंट, ये हमारा थर्ड हो गया, और सेम सेंस हमारा हो गया फोर्थ। तो मान लीजिए फिर से हम ऋषि सर और शगुन सर के केस को लें कि ऋषि सर को कार बेचनी थी और शगुन सर को कार खरीदनी थी। तो इस डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो टू और मोर पर्सन यानी दो से ज़्यादा पर्सन तो थे, दो पर्सन तो थे, दो से ज़्यादा नहीं थे, दो पर्सन तो थे। और किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को या एग्रीमेंट को होने के लिए कम से कम दो पर्सन की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। अगर दो पर्सन नहीं है या उससे कम है तो ये वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि कोई भी इंसान अपने आप से कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी कर सकता, वो कम से कम एक दूसरे बंदे से तो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। इसलिए कम से कम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी हमारी एसेंशियल कंडीशन है एग्री, कि जिस भी पॉइंट के लिए वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, एग्रीमेंट हो रहा है, तो दोनों पार्टी उस बात को एग्री करनी चाहिए। जैसे ऋषि सर और शगुन सर के केस में दोनों पार्टियों ने कार का खरीदना और बेचना को एग्री किया था, मगर तीसरा और चौथा इंग्रेडिएंट हमारा मैच नहीं हो रहा, क्योंकि सेम थिंग और सेम सेंस में नहीं है। ऋषि सर ने तो सोचा था कि मैं मारुति की कार को बेचूंगा और शगुन सर ने सोचा था कि मैं होंडा की कार खरीदूंगा। तो इस केस में सेक्शन 13 कंसेंट की अगर हम बात करें तो पूरी तरीके से वो मैच नहीं हो रहा है या उसके इंग्रेडिएंट्स मैच नहीं हो रहे हैं, इसलिए इसमें असेंशियो मेंटियम या कंसेंसस एट इडम नहीं लग पाया।
हमारे नेक्स्ट लीगल मैक्सिम की ओर चलते हैं जो कि है Audi alteram partem. Audi alteram partem को समझने से पहले हमें सबसे पहले नेचुरल Law और NaturalJustice को समझना पड़ेगा। नेचुरल Law वैसे तो किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन में या फिर किसी भी कोडिफाइड Law से नहीं लिया गया। नेचुरल Law बेसिकली अगर लेमैन की टर्म्स में हम बात करें तो नेचुरल Law का मतलब होता है कि नेचुरल थिंग जो कि मान लीजिए कुछ भी सही है या गलत है, कुछ भी सही नेचुरली कुछ भी सही है या नेचुरली कुछ भी गलत है, जो कि आप अपनी लॉजिक या अंडरस्टैंडिंग से बता सकते हैं। नेचुरल Law के मेनली तीन एलिमेंट्स होते हैं या तीन रूल्स होते हैं। पहला होता है हियरिंग रूल, दूसरा होता है आपका बायस रूल और तीसरा होता है आपका reason decision rule. Hearing rule क्या कहता है आपका? हियरिंग रूल कहता है कि मान लीजिए दो पार्टियों के बीच में कोई डिस्प्यूट हुआ तो जज किसी के फेवर में तब तक कोई भी डिसीजन नहीं देगा जब तक वो अपोजिट पार्टी को सुन ना ले। मान लीजिए ए और बी के बीच में कोई भी डिस्प्यूट हुआ या कोई भी कोर्ट में केस चला तो जज जो होगा ना किसी ए के फेवर में तब तक डिसीजन दे सकता है जब तक वो बी को ना सुन ले, या बी के फेवर में डिसीजन तब तक नहीं दे सकता जब तक वो ए को ना सुन ले। तो यही हमारा हियरिंग रूल होता है कि जिस भी पार्टी के खिलाफ कोई केस चल रहा है तो उसको एक बार सुना जाना बहुत ज़रूरी है। दूसरा हमारा रूल है बायस रूल। बायस रूल का मतलब होता है कि जज अगर कोई डिसीजन दे रहा है तो वो जो डिसीजन दे वो बायसनेस के बेस पे ना दे, या उसका कोई पर्सनल बायस ना हो, या वो किसी के फेवर में जजमेंट तब तक ना दे जब तक कि फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस ऐसा उसको अलाउ ना कर रहे हो या ऐसा Law उसको अलाउ ना कर रहा हो। कोई भी बायस के बेस पे वो अगर डिसीजन देता है तो वो गलत एक रूल हो, गलत जजमेंट होगा। तीसरा हमारा जो इसका रूल है वो है reason decision rule. Reason decision rule क्या होता है कि जज मान लीजिए कोई भी जजमेंट दे रहा हो तो उसके पीछे जो भी ग्राउंड्स होंगे वो वैलिड होने चाहिए। जज बाकायदा वेल एक्सप्लेन करेंगे कि उन्हें जो डिसीजन दिया है वो क्यों दिया है। तो यही हमारे बेसिकली तीन रूल होते हैं जिसपे हमारा नेचुरल Law या NaturalJustice टिका हुआ होता है। अब जो NaturalJustice होता है उसके दो प्रिंसिपल्स होते हैं। पहला प्रिंसिपल होता है नेमो जुडेक्स इन कौसा सुआ और दूसरा होता है Audi alteram partem. Audi alteram partem ही आज का हमारा डिस्कशन का लीगल मैक्सिम है।
Audi Alteram Partem, इसका मतलब होता है हेयर the other side, या फिर no man should be condemned unheard, या फिर both the sides must be heard. Audi alteram partem का मतलब क्या होता है कि कोई भी डिसीजन जब जज देता है तो बिना किसी को सुने या बिना दूसरी अपोजिट पार्टी को सुने वो डिसीजन नहीं दे सकता। Audi Alteram Partem भी दो एलिमेंट से मिलके बना होता है। पहला उसका एलिमेंट होता है नोटिस और दूसरा हमारा एलिमेंट होता है हेयरिंग। तो नोटिस का मतलब क्या होता है, मान लीजिए किसी के बीच में कोई विवाद हुआ, वो कोर्ट में लेके अपना विवाद पहुंच गया, तो सबसे पहले क्या होता है, मान लीजिए अगर हम एग्जाम्पल लें कि दो पार्टीज हैं, एक पार्टी हो गई ए और दूसरी पार्टी हो गई बी। तो ए अगर कोई भी मुकदमा कोर्ट में लेके पहुंचता है तो जज बिना बी को सुने या बिना बी को नोटिस दिए अपना कोई भी फैसला नहीं सुनाएगा, या फिर जज उनको सम्मन भेजेंगे या नोटिस देंगे या शो कॉज नोटिस देंगे कि भैया आपके खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है या आपके खिलाफ ये मुकदमा आया है, और आके अपने फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को समझाएं या अपनी सफाई दें। तो ये हमारा नोटिस एलिमेंट होता है Audi Alteram Partem का। दूसरा होता है हमारा हेयरिंग रूल। हेयरिंग रूल भी हमारा NaturalJustice का या नेचुरल Law का जो हमने सबसे पहला एलिमेंट या रूल पढ़ा था उसके जैसा ही होता है कि आप अदर पार्टी को ज़रूर सुनेंगे या फिर किसी पार्टी को भी हेयरिंग का चांस ज़रूर मिलेगा ताकि वो अपनी स्थिति को समझा सके, ताकि आप जब डिसीजन दें तो आप दोनों को बराबर, दोनों के एलिमेंट्स को, दोनों के फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस को बराबर तोल सकें और उसके बाद ही आप अपना डिसीजन दें। बिना हेयरिंग के अगर कोई भी डिसीजन होता है तो वो कम्प्लीटली वॉइड होता है और NaturalJustice के खिलाफ होता है। इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट लीगल मैक्सिम के पास चलते हैं जो कि है हमारा बोनाफाइड। बोनाफाइड का मतलब होता है गुड फेथ। किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में या एग्रीमेंट में बोनाफाइड का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, कोई भी एग्रीमेंट कर रहे हैं, मगर बोनाफाइडली नहीं कर रहे हैं, गुड फेथ में नहीं कर रहे हैं, या आपके मन में कोई द्वेष है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूटेबल नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम फिर से ऋषि सर और शगुन सर का केस लेके चलते हैं कि ऋषि सर को अपनी कार बेचनी थी। मान लीजिए दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो गया कि ये ऋषि सर होंडा की कार बेचेंगे और शगुन सर होंडा की ही कार खरीदेंगे।
मगर कुछ चीज़ें ऐसी थी जो ऋषि सर ने शगुन सर को नहीं बताई, कि मान लीजिए उस होंडा की कार में कुछ चालान हुआ हुआ है या कुछ भी ऐसा हुआ हुआ है कि जिसे उन्हें बेचना नहीं चाहिए था, या फिर अगर बेचना चाहिए था तो शगुन सर को बता देना चाहिए था। तो उन्होंने बिना उन्हें बताए अपनी कार बेची और शगुन सर ने खरीद ली, मगर शगुन सर को सारे फैक्ट्स नहीं पता थे उस कार के बारे में, और ये ड्यूटी बनती थी ऋषि सर की कि उन्हें सारे फैक्ट्स बताने चाहिए थे, तो उन्होंने नहीं बताया, यानी उन्होंने जो एक्ट किया वो बोनाफाइडली नहीं किया, या आप दूसरे शब्दों में कहें तो उन्होंने जो काम किया वो किया मेलाफाइड। तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो एग्जीक्यूटेबल नहीं होता। अगर मान लीजिए एक और एग्जाम्पल लेके देखें तो ए एंड बी का एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि ए को कोई ज़मीन बेचनी थी और बी को वो ज़मीन खरीदनी थी। तो ए ने जब वो ज़मीन बेचनी थी तो ए का फ़र्ज़ बनता था कि वो सारी स्थिति, सारी चीज़ें जो भी उसके साथ जुड़ी हुई हैं ज़मीन के साथ, वो बी को बताए। मगर ए ऐसा नहीं करता है, ए उसे सारी प्रॉपर्टी की नॉलेज नहीं देता है। जैसे मान लीजिए ए की प्रॉपर्टी पे लोन चल रहा था और बिना बी को बताए वो बी को वो प्रॉपर्टी बेच देता है, या कुछ भी ऐसी बात थी, अगर वो ए जो था अगर बी को बता देता तो वो प्रॉपर्टी नहीं खरीदता। तो ऐसे एग्रीमेंट, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं वो वॉइड होते हैं, यानी एग्जीक्यूटेबल नहीं होते हैं। तो ए जब वो ज़मीन बी को बेचेगा तो वो बोनाफाइडली एक्ट नहीं कर रहा, यानी गुड फेथ में एक्ट नहीं कर रहा है। तो इसलिए वो जो एग्रीमेंट होगा या कॉन्ट्रैक्ट होगा वो बोनाफाइडली नहीं कहा जाएगा। अगला हमारा लीगल मैक्सिम है बोना वैकेंशिया। बोना वैकेंशिया का मतलब होता है वैकेंट गुड्स और ओनरलेस गुड्स। बोना वैकेंशिया, एस्चीट और लैप्स, ये तीनों वर्ड जो होते हैं वो हमने आर्टिकल 296 ऑफ the constitution से लिए हुए हैं। आर्टिकल 296 ऑफ the constitution बताता है कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी है और वो बोना वैकेंशिया है या एस्चीट है या लैप्स है, तो ऐसी प्रॉपर्टी जो होंगी वो गवर्नमेंट को वेस्ट हो जाती है या चली जाती है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी है उसका कोई ओनर नहीं है, या मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी ऐसी है जिसका ओनर मर गया है या उसकी डेथ हो गई है और उसके पीछे कोई लीगल आयर भी नहीं है, या उनने उस प्रॉपर्टी की कोई विल भी नहीं करी है, तो ऐसी प्रॉपर्टी का क्या होगा? ऐसी प्रॉपर्टी हमारी गवर्नमेंट को वेस्ट हो जाती है, गवर्नमेंट को चली जाती है। तो ऐसी प्रॉपर्टी को हम बोना वैकेंशिया प्रॉपर्टी कहते हैं।
अगला हमारा लीगल मैक्सिम है बोनी जुडिस एस्ट एम्प्लियरे ज्यूरिसडिक्शनम, यानी it is the part of good justice to enlarge his jurisdiction, i.e. RemedialAuthority। इसका मतलब ये होता है कि एक जो अच्छा जज होता है या फिर एक जज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने ज्यूरिसडिक्शन को थोड़ा एनलार्ज करे, थोड़ा ही एनलार्ज कर सकता है, ज़्यादा एनलार्ज नहीं कर सकता क्योंकि वो उसके पावर से बाहर चली जाएगी। इसी को हम RemedialAuthority भी बोलते हैं। तो ये हमेशा से एक जज की जिम्मेदारी होती है कि वो जस्टिस देने के लिए या रेमेडी देने के लिए थोड़े से अपने ज्यूरिसडिक्शन को एम्पलीफाई कर सके या एम्पलीफाई करे। अगर मान लीजिए कोई पार्टी होती है और वो इस मैक्सिम का हवाला देती है, इस मैक्सिम को इस्तेमाल करती है, बोनी जुडिस एस्ट एम्प्लियरे ज्यूरिसडिक्शनम, तो जज अपने ज्यूरिसडिक्शन को एनलार्ज कर सकता है, वो ठोस न्याय दे सकता है या ठोस न्याय देने के लिए वो अपने ज्यूरिसडिक्शन को एम्पलीफाई कर सकता है। इसी के साथ हमारी लीगल मैक्सिम खत्म होती है। Thank you.